हेलो एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और DoitwithRuchi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ डोनट बनाने की रेसिपी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो फिर आइए बिना किसी देरी के डोनट बनाना स्टार्ट करते हैं। डोनट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी मैदा ली है, आधी कटोरी पिसी हुई चीनी ली है, चीनी को पीस लिया था मिक्सी में और इनको मिला दिया है। अब दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर ऑयल लिया है, आप ऑयल की जगह बटर भी यूज कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच Baking powder, आधी छोटी चम्मच Baking Soda. अब यहाँ पर दो बड़े चम्मच दही लेंगे, दही रूम टेम्परेचर का लेंगे और एक चुटकी नमक। अब इन सभी को बहुत अच्छे से मिला देंगे। और अब हम डोनट के लिए एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। यहाँ थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे, दूध भी रूम टेम्परेचर का ही लेंगे, बहुत ही थोड़ा सा ही दूध लगेगा। मुझे ये डो तैयार करने में केवल थ्री टेबल स्पून ही दूध यूज हुआ था। एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। इसको पाँच मिनट लगेंगे डो तैयार करने में। बस डो हमारा तैयार हो चुका है। अब इसको एक बोल में रख देंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और इसको एक प्लेट से ढककर एक से दो घंटे के लिए रख देंगे। दो घंटे हो चुके हैं, डो मेरा काफ़ी फूल चुका है, काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। इसको थोड़ा सा और मसलेंगे, इसको ज़्यादा नहीं मसलेंगे। अब इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और इसकी अब लोई बनाकर हम इसको बेलेंगे। जैसे रोटी बेलते हैं बस उसी तरीके से इसको हमें बेलना है। थोड़ी सी मैदा डस्ट कर लेंगे जिससे कि ये चिपके नहीं। बेलेंगे इसको, बस इसको थोड़ा सा थिक बेलेंगे, उतना पतला नहीं करेंगे। आप देख सकते हैं कि कितना मोटा रखना है। किसी भी गिलास से या कटोरी से जिसकी एजेस शार्प हो उससे आप बिल्कुल इसका डोनट का एक शेप दे सकते हैं। बस मैंने यहाँ पर गिलास लिया है और बस इसी तरीके से हम कट कर लेंगे। बीच में होल करने के लिए मैंने यहाँ पर ढक्कन लिया है, बस इसी ढक्कन से कट कर देंगे, हम डोनट में होल कर देंगे। और जो एक्स्ट्रा आटा बचा है इसका हम दोबारा से डोनट बनाने में इस्तेमाल करेंगे। इसको एक प्लेट में हम रख देंगे। प्लेट, प्लेट में थोड़ी सी मैदा डस्ट कर देंगे जिससे ये चिपके नहीं। बाकी बचे हुए आटे से भी हम अपने डोनट इसी तरीके से बना लेंगे। दोबारा से मैंने यहाँ पर ढक्कन लिया है, इससे अपने डोनट को कट करेंगे।
बीच में होल करने के लिए आप किसी भी चीज़ का ढक्कन इस्तेमाल कर सकते हैं। बस अब मेरे डोनट बन चुके हैं। अब हम एक पैन में ऑयल रख देंगे गरम करने के लिए। ऑयल मेरा गरम हो चुका है। अब हम अपने डोनट को फ्राई करेंगे। डोनट को ऑयल में डाल देंगे और ये फूल कर अपने आप ऊपर आ जाएंगे, तभी इनको पलटेंगे, तब तक इनको टच नहीं करेंगे। बस ये फूल कर ऊपर आ चुके हैं। अब हम इनको पलट देंगे और ऐसे पलटते हुए इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि डोनट कितने बढ़िया से फूले हैं। बस डोनट हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। डोनट को फ्राई करने के लिए गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और बाकी बचे हुए डोनट को भी इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। काफ़ी अच्छे डोनट बने हैं, काफ़ी फूले हैं, आप देख सकते हैं। बस ये भी डोनट हमारे फ्राई हो चुके हैं, इनको भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। डोनट हमारे बनकर तैयार हैं। अब मैं आपको एक डोनट तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया डोनट बना है, एकदम फ्लफी सा, काफ़ी फूला हुआ है, सॉफ्ट डोनट बनकर तैयार हुआ है। अब मैंने यहाँ पर दो Dairy milk chocolate ली हैं, इनको टुकड़ों में तोड़ दिया है और अब हम इनको मेल्ट करेंगे। थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर इनको हम मेल्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए तीन बड़े चम्मच दूध इस्तेमाल किया है। आपको जैसा ज़रूरत लगे आप उस हिसाब से चॉकलेट में दूध डालते हुए चॉकलेट को मेल्ट कर लेंगे। बस चॉकलेट हमारी मेल्ट हो चुकी है, इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम अपने डोनट को चॉकलेट में डिप करेंगे और इसी तरीके से अपने सारे डोनट को चॉकलेट में डिप कर लेंगे। अब हम इनको डेकोरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डेकोरेट करने के लिए ड्राई फ्रूट्स यूज़ किए थे, तीन चार काजू और तीन चार बादाम लिए थे। इनको बिल्कुल बारीक काट लिया था, हम उसी से इनको डेकोरेट कर रहे हैं। आप स्प्रिंकल्स वगैरह भी यूज कर सकते हैं इनको डेकोरेट करने में। और मैंने यहाँ पर जैम्स यूज की हैं, जैम्स से इनको डेकोरेट करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे होममेड EgglessDonut बनकर तैयार हैं। लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट जैसे। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।